Hello friends, welcome to my channel the spice of life. तो आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ एक रिक्वेस्टेड वीडियो और ये है Aloo Matar Paneer की एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी। ये रेसिपी इतनी टेस्टी है कि शादी में बनने वाली matar Paneer ki sabji भी इसके सामने फीकी पड़ जाए। Matar Paneer बहुत सारे तरीकों से बनाई जाती है, आई I mean mean, बहुत सारे वेरिएशन होते हैं, पर मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करूंगी वो आपको कोई भी यूट्यूब चैनल पे नहीं मिलेगा। और घर पे पड़े हुए कुछ ही मसालों से हम इसे बनाएंगे। तो फिर चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम paneer को फ्राई करेंगे और paneer को फ्राई करने के लिए डालेंगे रिफाइंड ऑयल। गैस का फ्लेम हम इस टाइम कर देंगे मीडियम और इसे हम हल्का सा ही फ्राई करेंगे। Paneer को अगर हम ज़्यादा फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल बन जाएगी रबर की तरह, तो इसे हम बिल्कुल हल्का सा ही फ्राई करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक को ऐड कर देंगे और इसे हम हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। यहाँ पे देखिए ये हल्का सा ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम अलग से प्लेट में निकाल लेंगे। अब सेम पैन में हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, चार इलायची और एक दालचीनी और इसके दो सेकंड बाद हम ऐड करेंगे ऑनियन का पेस्ट। यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज का प्याज यूज़ किया है। अब इस प्याज के पेस्ट को हल्का सा ब्राउन होने तक अच्छी तरह से पकाना है और इसके साथ हम ऐड करेंगे एक चम्मच घिसा हुआ अदरक और एक चम्मच ग्रेट किया हुआ लहसुन। अब इन सभी को हमें अच्छी तरह से पकाना है और इसे अच्छी तरह से पकाने के लिए इसे हम ढक के पकाएंगे बिल्कुल पाँच मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे। और जब तक मसाला भुन रहा है तब तक हम आलू को फ्राई कर लेंगे। ये सारे नए आलू हैं तो इसे पकने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। इसे हम हल्दी और नमक डाल के फ्राई करेंगे और गैस का फ्लेम हम लो पे रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए पाँच मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे। ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। इसे हम हल्का सा चला लेंगे। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से आप हरी मिर्च को ऐड करें। और अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। मसालों में मैंने ऐड किया है एक चम्मच जीरा पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर। अब इन मसालों को हमें अच्छी तरह से भुनना है। अब गैस का फ्लेम कर देंगे लो और इसे हम ढक के पकाएंगे करीब सात से आठ मिनट के लिए। अब जब तक मसाले पक रहे हैं हम एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे, जिसमें हम डालेंगे दस से बारह काजू, दस से बारह किशमिश और दो टमाटर। काजू और किशमिश को पानी में पहले से ही भिगो के रख दें ताकि इसका एक स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो सके। अब ये देखिए सात से आठ मिनट के बाद ढक्कन को हटाएंगे और ऐड कर देंगे काजू, किशमिश और टमाटर का पेस्ट। अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे फ्राई किया हुआ आलू। अब आलू के साथ मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आलू का साइज जो है आप देख सकते हैं। अगर आपके पास बड़े आलू हैं तो उसे आप बीच से कट करके फिर इसमें ऐड करें।
और इसके साथ हम ऐड करेंगे एक कप हरा मटर और साथ में हम ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढक के पकाएँगे करीब आठ से नौ मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे। अब ये देखिए करीब आठ से नौ मिनट के बाद ढक्कन को हटाएँगे। आप देख सकते हैं कि मसालों से तेल अलग होना शुरू हो चुका है, मतलब मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। इसे हम एक बार चला लेंगे। वैसे जितनी भी तरीकों से इसको आप बनाएं, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, क्योंकि मटर के साथ पनीर का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। अब ऐड कर देंगे फ्राई किया हुआ पनीर और अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे पानी। मैंने यहाँ पे करीब एक कप गर्म पानी का यूज़ किया है। आपको जितना ग्रेवी रखना है उस हिसाब से आप पानी का यूज़ करें। और पानी डालकर अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे कसूरी मेथी और इसके साथ हम ऐड करेंगे करीब एक बड़ा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इससे हम ढक के पकाएंगे करीब पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे। और ये देखिए करीब पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन को हटाएंगे। इसे देखकर ही आपको समझ में आ गया होगा कि ये सब्जी कितनी टेस्टी बनी है। अब इसे हम एक बार चला लेंगे। इसको आप चाहे तो चपाती के साथ, चाहे तो पराठे के साथ, पूड़ी के साथ तो ये गजब लगता है खाने में, या फिर इसको नन के साथ भी खा सकते हैं, या फिर जीरा राइस, बॉइल्ड राइस, किसी के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं ये डिलीशियस Aloo Matar Paneer ki sabji. गैस का फ्लेम ऑफ करके इसको हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे और फिर इसको हम सर्व करेंगे। तो I hope ये सिंपल रेसिपी आपको पसंद आई होगी और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे और इजी लगे तो इसे आप एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और साथ साथ मेरे चैनल की वीडियोस अगर आती है पसंद तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मेरे चैनल की रेसिपीज़ आपको कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें और देखते रहें मेरा channel the spice of life with Preeti Shah. नमस्कार।